बीजेपी की सरकार अपनी निगम में पक्की हार को देखकर चुनाव से भाग रही है यह फरीदाबाद वासियों का लोगतांत्रिक अधिकार है कि निगम में अपने प्रतिनिद्यों को चुनें पार्षत बनाएं मेर बनाएं और शहर की विवस्ता ठीक हो उसके लिए प्रजातंत्रिक अधिकार का प्रयोग करें सरकार ने फरीदाबाद को नो साल में कुछ दिया नहीं कम से कम चुनाओ का प्रजातंत्रिक अधिकार तो समय पे दे सकती थी कोई विकास का कोई कारे को बड़ा फरीदाबाद में सरकार नहीं बता सकती इन साड़े नो साल में कम से कम चुनाओ का अधिकार तो देना चाहि लेकिन चुनाव से भागती हुई बीजेपी की सरकार नजर आ रही है आज ये फरीदाबाद नगर निगमनी जो स्थिती फरीदाबाद में दिखाई दे रही है आपको हमको सड़के सारी टूटी हुई है खुली हुई है जहां काम शुरूरा अधूरा पड़ा है सिवरे जुवस्ता का क्या हाल है मुझे बताने की आवशक्तानी पीने के पाने की सप्लाई की क्या स्थिती है वो मेरे को बताने की आपको आवशक्तानी सफाई का सफाई की क्या स्थिती है फरी आपको नजर आ रहे हैं और निगम प्रस्ताचार का केंदर बन गया पूरे परदेश में बदनामी हुई फरिदाबाद की निगम की वो मुझे आपको बताने के जरूत नहीं यहां तक की दो सो करोड का गोटाला जिस रूप से सामने आया हमारे विधायक नीरे शर्माजी ने भी उसमें बहुत महत्पून भूमी का निभाई पूरे परदेश का ध्यान आकरशिंद करने के लिए रिकॉर्ड रूम में आग लगा दी जाती है वो आपके सामने इतने खुले में ब्रस्ताचार और जितने ठेके सफाई से लेकर बड़े बड़े मैन पावर तक जो ठेके देज दिये जा रहे हैं विकास कारियों के ठेके दिये जा रहे हैं किस रूप से बीजे पी के के रूप में परिवर्तित करने आकां किया वह आपके सामने है सुलोप सोचाले में घोटाला हमारी सरकार में आपको याद होगा प्याली चौक सड़क को डबल किया गया थे लेकिन आज 9 साल के बाद भी प्याली से बाटा रोड अधूरी है स्टेडियम अधूरा है 26 गाओं को निगम में जोड़ा गया लेकिन वहाँ पर उन गाओं में कोई विकास कारे नहीं कोई सिफाई की कोई सफाई के लिए कोई काम हुआ नहीं निगम में पंदरा सो क्रोण का घाता दिखाय दिखाय जा रहा है कहीना कहीं ऐसा वो सारे ग्रामीन ग्रामीनों के मन में यह प्रसंचिन है कि केवल जो उनके गाओं की जो एफडीज थी वो अजारो क्रोड रुपे कहीं सरकार की उन पे नजर हो निगम में प्रस्ताचारियों की उन पे नजर हो क्या इसलिए मिला आ गया कोई काम कुछ उनका हुआ नहीं कोई भरती दारा बढ़ गया लेकिन नहीं भरती नहीं हुई स्टाफ की सफाई कर्मियों की की बात हो या और कोई स्टाफ की बात हो एक बारिश में फरीदाबाद की निगम की सारी आज तक की कारे विफलता सामने आ जाती है बारिश से लेकर और ट्रैफिक तक 500 से कम पुलिस कर्मी ट्रैफिक के जबकि इतना बड़ा महा नगर निगम और स्मार्ट स्टी के नाम पर क्या हुआ मुझे आपको बताने की जुरूत नहीं वह एक अपने आप में तो ना तो ट्रैफिक कर्मी जितने होने ट्रैफिक कर्मी है बल्लबगड से पाली की पाली जो अभी जो सड़क है वह अदूरी सड़क बुरा हाल उसका है मुझे वह भी बताने के आपको आशा आप तो पता है रेनीवल योजना यह हमारे समय की योजना थी हमारे समय शुरू हुई थी आज तक सुचारू ढंसे नौ साल के बाद सरकार इस योजना को आगे बढ़ा का बढ़ा है योजना